अगर मैं आपको ये बोलूं कि ये API मैंने सिर्फ और सिर्फ Google Sheets की हेल्प से बनाई है, बिना किसी डेटाबेस के कनेक्शन के, बिना किसी सर्वर डिप्लॉयमेंट की टेंशन के, तो आप यकीन करोगे? सिर्फ और सिर्फ Google Sheets के अंदर मैंने ये API बना दी है पांच मिनट्स के अंदर। और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे आप लोग बना सकते हो, जिससे कि आपकी API फ्री में गूगल सर्वर के ऊपर डिप्लॉय भी हो जाएगी। जानते हैं कैसे? स्टार्ट करने के लिए आपको चाहिए होगी एक सीएसवी फाइल, जिसको आपको google sheet के अंदर इंपोर्ट करना है। ये सीएसवी फाइल आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो कहीं से, या फिर आप चाहो तो खुद से बना सकते हो। अब इस सीएसवी फाइल को हम अपनी google sheet के अंदर इंपोर्ट कर लेंगे। नेक्स्ट इस फाइल और शीट का नाम भी हम रिनेम कर लेते हैं। अब हम यूज करने वाले हैं गूगल app script का। ये हमें मिलेगा हेल्प मेन्यू के अंदर। सर्च करते हैं app script और इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमारा एडिटर ओपन हो जाएगा। इसके अंदर हम अपनी स्क्रिप्ट लिखनी है, जिसकी हेल्प से हमारा पूरा का पूरा डेटाबेस एक API के फॉर्मेट में आउटपुट हो जाएगा। लेकिन कोड करने से पहले समझ लेते हैं app script होता क्या है। Google Apps Script is a rapid application development platform that makes it fast and easy to create business application and integrate with Google Workspace. आसान शब्दों में कहें तो गूगल app script की हेल्प से आप लोग गूगल वर्कस्पेस एप्लीकेशन जैसे कि गूगल ड्राइव, जीमेल, कैलेंडर, इनके ऊपर लाइट वेट एप्लीकेशन बना सकते हो। और आज हम एक ऐसा ही लाइट वेट एप्लीकेशन बनाने वाले हैं बाय यूजिंग Google Sheets. हम google sheet को यूज करेंगे ऐसा डेटाबेस और उसके ऊपर हम एक API बना देंगे जिसकी हेल्प से आप लोग अपने मल्टीपल एप्लीकेशन बना सकते हो। Sounds good? तो हम अपने एडिटर में वापस आते हैं। इस एडिटर के अंदर हमें दिख रहा है यहाँ पर हमें कोड करना है। इसके अंदर हम javascript के अंदर कोड करने वाले हैं। अगर आपको javascript ऑलरेडी आती है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं भी आती है तो भी हम गूगल कर करके मिनी प्रोजेक्ट तो बना ही सकते हैं। यहाँ पर पहले हम ये वाला फंक्शन हटा देते हैं और अपना do get वाला फंक्शन लेके आते हैं, जो कि एक रिक्वेस्ट भी ले रहा है। इस do get वाले फंक्शन की हेल्प से हम लोग गेट API बना रहे होंगे। तो सबसे पहले हम डॉक वेरिएबल के अंदर करंट स्प्रेडशीट का रेफरेंस लेकर आ जाते हैं। इससे हमें रेफरेंस मिल गया उस स्प्रेडशीट का जिसके अंदर हम काम करने वाले हैं। इसको हम किसी भी तरीके से मैनिपुलेट कर सकते हैं इसके बाद। लेकिन आपको पता होगा एक google sheet project के अंदर मल्टीपल शीट्स हो सकती हैं। हमने जो शीट बनाई उसका नाम रखा है हमने कॉलेज शीट। तो इसको लेके आते हैं गेट शीट बाय नेम करके। उसके बाद हम इसके अंदर से सारी सारी वैल्यूज को गेट करने वाले हैं। इस शीट वाले रेफरेंस की हेल्प से आप लोग कुछ भी कर सकते हो। इस शीट के अंदर आप कॉलम्स ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, रोज ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, उनको आप एडिट कर सकते हो, उनको आप रीड कर सकते हो। तो ये सारा सारा हम काम कर सकते हैं। तो उसके बाद हमें सारी सारी वैल्यूज मिल गई हैं। अब इन वैल्यूज को हमें एक प्रिटी जेसॉन फॉर्मेट के अंदर निकालना है सो that हम उसे आउटपुट कर सकें। तो उसके लिए मैंने एक आउटपुट एरे बनाया है और अपनी वैल्यूज वाले एरे के अंदर हम इटरेट करेंगे। एक रो वेरिएबल बना लिया है जिसके अंदर हम सारी सारी वैल्यूज भर रहे होंगे। Row college equals to value I zero, row city equals to value I ten, क्योंकि टेंथ कॉलम के ऊपर सिटीज फिल हो रखी हैं, और इलेवंथ कॉलम के ऊपर स्टेट फिल हो रखा है, तो row state equals to value I eleven. और उसके बाद इस रो को पुश कर देंगे हम अपने आउटपुट एरे के अंदर। और हमारा आउटपुट एरे एक जेसॉन ऑब्जेक्ट्स का एरे बन चुका है। इसको हम रिटर्न करेंगे एज जेसॉन टाइप। तो उसके लिए हम यूज करने वाले हैं content service, content service dot create text output. इसके अंदर हमने पास किया अपने आउटपुट एरे को, उसको स्ट्रिंगिफाई कर दिया, उसके बाद हमने माइम टाइप सेट कर दिया जेसॉन, और इसके बाद हमारा काम यहाँ पर खत्म हो जाता है। कोड बस इतना सही था। अब जरा देखते हैं इसे डिप्लॉय कैसे करने वाले हैं। डिप्लॉय करने के लिए हम इस ब्लू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, डिप्लॉय, न्यू डिप्लॉयमेंट। यहाँ पर हम टाइप सेलेक्ट करेंगे वेब ऐप, और उसके बाद डिस्क्रिप्शन के अंदर हम अपना अप्रोप्रिएट डिस्क्रिप्शन फिल कर देंगे।
Web app execute as अपनी ईमेल आईडी और उसके बाद who has access anyone. यहाँ पर एनीवन नहीं करेंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, कई बार परमिशन के अंदर, ऑथराइजेशन के अंदर, तो यहाँ पर एनीवन कर देना सो that वो प्रॉब्लम्स आपको ना आए। Then इसके बाद हिट डिप्लॉय और यहाँ पर हमारी डिप्लॉयमेंट रेडी है। हम इसका वेब ऐप का यूआरएल कॉपी कर लेते हैं, कॉपी, और इसको पेस्ट करते हैं एक ब्राउजर के अंदर और अब हमारे यहाँ पर API रेडी है। देख रहे हो कितना आसान था एक API बनाना। अगर आप लोगों को API इस तरीके से नहीं दिख रही है, आप लोगों को अगर ब्लैक एंड व्हाइट दिख रही है, तो आप लोगों को कुछ एक्सटेंशन डाउनलोड करने पड़ेंगे। उन एक्सटेंशन की हेल्प से आप लोगों की API जो है वो प्रिटी फॉर्मेट में दिखती है। लेकिन हम यहाँ पर दिख रहा होगा कितना आसान था एक सीएसवी फाइल का यूज करके एक API बना देना, जिसको आप लोग किसी भी एप्लीकेशन के अंदर यूज कर सकते हो। आप लोग एंड्रॉइड ऐप बना सकते हो, वेब ऐप बना सकते हो इस API का यूज करके। आप जरा समझते हैं कैसे आप लोग API के अंदर कुछ पैरामीटर्स पास कर सकते हो सो that filtering कर सको। जैसे हम यहाँ पर पास करते हैं कॉलेज के अंदर कुछ भी टेक्स्ट, जिससे कि जो कॉलेजेस के अंदर वो टेक्स्ट अपीयर हो रहा है सिर्फ वही कॉलेजेस आपको मिले, सारे के सारे नाम मिले। लेकिन वो समझने से पहले जरा ये बात कर लेते हैं कि इस API को हम यूज कहाँ कर सकते हैं। देखो यहाँ पर ये बहुत ही लाइट वेट एप्लीकेशन है, इसका यूज आप बहुत कॉम्प्लिकेटेड एप्लीकेशन के अंदर नहीं कर सकते हो। मुझे याद है एक बार मैं कॉलेज में एक हैकाथॉन में पार्टिसिपेट कर रहा था, हमें सिर्फ दो दिन का टाइम दिया गया था। हैकाथॉन के ऑर्गेनाइजर्स ने हमें कुछ डेटाबेस दिया जिसका यूज़ करके हमें API बनानी थी और उस API के ऊपर हमें एप्लीकेशन बनाने थे। तो हमारा काफ़ी सारा टाइम उस API को बनाने में ही निकल गया। हमने पहले उस डेटाबेस को मोंगोडीबी में डाला, मोंगोडीबी को किसी सर्वर पर होस्ट किया, उसके बाद हमें पांडास के अंदर, फ्लैश के अंदर अपनी API बनाई और उसके बाद उनको कनेक्ट किया और API बनने के बाद उसको होस्ट किया किसी सर्वर के ऊपर, हिरोकू के ऊपर, और उसके बाद अपने फ्रंट एंड का काम स्टार्ट किया। यहाँ पर देख लो कितना सारा काम हमें करना पड़ गया। जहां पर आप लोगों को दिख रहा है कि हमें सिर्फ प्रोटोटाइप करना है या फिर किसी हैकाथॉन के अंदर पार्टिसिपेट करना है या फिर आपके दिमाग में कोई आइडिया है जिसको आपको प्रोटोटाइप चेक करना है कि क्या ये मार्केट फिट है भी कि नहीं है, तो वहां पर आप लोग इस तरीके की फंक्शनलिटी यूज कर सकते हो, क्योंकि वहां पर आपको फास्ट डेवलपमेंट करनी होती है। अगर आपका एप्लीकेशन कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है तो मैं यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूंगा google sheet का यूज करने का, लेकिन फास्ट प्रोटोटाइपिंग के लिए, हैकाथॉन्स वगैरह के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए ये एक बहुत ही शानदार टूल है। अब वापस आते हैं अपने पैरामीटर्स के ऊपर। तो आप लोग अपने API के एंड पॉइंट के यूआरएल के एंड में इस तरीके से क्वेश्चन मार्क करके अपना कॉलेज पास कर सकते हो और उसके अंदर आप लोग कुछ भी कॉलेज नेम पास कर सकते हो। लेकिन आपको मिलेगा कैसे? अब बात करते हैं GeeksforGeeks के Job-A-Thon exclusive hiring challenge partner with Amazon के बारे में, जिसके थ्रू आप लोग अमेजॉन में अपनी ड्रीम जॉब पा सकते हैं। GeeksforGeeks is also the sponsor for today's video. ये एक हायरिंग चैलेंज है जो कि जुलाई से स्टार्ट होकर आने वाले तीन मंथ्स तक हर मंथ की पांच को हुआ करेगा। You can apply for these three roles, S D E T, S D E one and S D E two for these experience levels. Contest की डिटेल्स आप लोग यहाँ पर देख ही पा रहे हैं। तीन कोडिंग क्वेश्चंस होंगे और बीस एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे सौ सौ मार्क्स के। So go and register today using the link in the description box below. और इसी के साथ वीडियो कंटिन्यू करते हैं। कोड में आते हैं। कोड के अंदर आप लोग रिक्वेस्ट वेरिएबल के अंदर से इस पैरामीटर को निकाल सकते हो, where college equals to request dot parameter dot college, और इसका यूज करेंगे हम यहाँ पर नीचे, ठीक है। तो नीचे यहाँ पर कुछ लाइन्स ऐड करते हैं। अगर कॉलेज आपका नल नहीं है, मतलब अगर यूजर ने कुछ कॉलेज नेम डाला है, तो हम अपनी आउटपुट टू रिटर्न को चेंज कर लेंगे। उसके अंदर हमें कुछ नहीं करना, जो हमें पहले आउटपुट वाला एरे था उसको हमें फिल्टर कर लेना है। फिल्टर किस तरीके से करना है, तो जिस जिस ऑब्जेक्ट के अंदर कॉलेज का नाम के अंदर हमारा ये आर्ग्यूमेंट वाला कॉलेज नेम इंक्लूडेड है, सिर्फ उस उस ऑब्जेक्ट को हमें लेना है।
और उस ऑब्जेक्ट को हमें रिटर्न कर देना है प्रीवियस तरीके से ही। और अब हम रिटर्न कर रहे होंगे आउटपुट टू रिटर्न। इसको हमें रिटर्न करना है बिल्कुल वैसे ही content service dot create text output, इसके अंदर हम पास कर देंगे डेटा के अंदर आउटपुट टू रिटर्न। और अब अगर हमारे पैरामीटर्स के अंदर कॉलेज का नाम होगा तो हमारे कॉलेज के नाम के हिसाब से फिल्टरिंग यहाँ पर हो जाएगी। तो इसको भी हमें डिप्लॉय करना है। डिप्लॉय करने के लिए अगेन डिप्लॉय बटन पर क्लिक करेंगे, न्यू डिप्लॉयमेंट पर क्लिक करेंगे, एक नई डिप्लॉयमेंट बनेगी। इसके अंदर आप लोग डिस्क्रिप्शन पास कर सकते हो और उसके बाद हमें इसे कर देना है डिप्लॉय। इस डिप्लॉयमेंट के यूआरएल को कॉपी करना है, ब्राउजर पे जाके पेस्ट करते हैं और एंड में लगाते हैं question mark college equals to Netaji. और यहाँ पर देख रहे हो डेटा के अंदर वो वो कॉलेजेस आ रहे हैं जिनके नाम के अंदर कहीं पर नेताजी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप लोगों की फिल्टरिंग भी होती है। इस तरीके की फंक्शनैलिटी का यूज करके आप लोग मल्टीपल चीजें कर सकते हो। आप लोग चाहो तो पेजिनेशन कर सकते हो कि आप लोगों ने बता दिया कि मुझे सिर्फ 10 लिमिट तक चाहिए और ऑफसेट कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए। तो इस तरीके से पेजिनेशन वाली API भी आप लोग बना सकते हो और भी कूल कूल चीजें कर सकते हो। आपके डेटाबेस के ऊपर डिपेंड करता है, आप कौन सी एप्लीकेशन बनाना चाहते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर हमने सिर्फ देखा API, लेकिन app script के अंदर सिर्फ API नहीं, आप लोग मल्टीपल और भी काम कर सकते हो। सिर्फ google sheet ही नहीं बल्कि Google calendar, Google form, Gmail, Google drive जैसे ऐप्स को भी आप ऑटोमेट कर सकते हो और उसकी हेल्प से multiple day to day complex task को आप लोग ऑप्टिमाइज कर सकते हो। तो जाओ मल्टीपल एप्लीकेशन बनाओ, होस्ट करो, डिप्लॉय करो, Linkedin के ऊपर शेयर करो, मुझे टैग कर देना, मुझे पता चले कि आप लोग क्या कर रहे हो। मैं मिलूंगा आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को पसंद आई वीडियो तो जरूर लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट में। Bye bye.